हलो गाइस तो कैसे हैं आप सब लोग उमीद करता हूँ इस pandemic की टेमें आप लोग सब ठीक होंगे घर पर होंगे और दबाकर पड़ रहे होंगे क्योंकि अब exam स्टार्ट हो चुके हैं TCS ने exam कंड़क करा लिये हैं और CPO September में है ये confirm हो चुका है तो अब exam सी तो बारिश होने वाली है तो आप लोग सब बस पढ़ते रहे हैं और selection लीजिए और आज review में कर रहा हूँ Manorama Yearbook 2020 का जो current affairs की book है especially guys मैं पहली बता दूँ ये SSC के perspective से नहीं है लेकिन SSC का काफी कुछ मिल जाता है उसके अलावा भी देख सकते हो अब UPSC साफ साफ लेख रहा है UPSC Civil Services तो बहुत बहुत सारा कुछ loaded है knowledge इसलिए आप confused ना हो इसलिए मैं बता रहा हूँ SSC का काफी सारा इसमें मिल जाएग आप एक्स्ट्रा भी काफी सारा है तो आप पहले इसको देख लीजिए काफी मोटी है ये पीछे से इसका back cover ये side से ऐसे Manorama Yearbook 2020 मैंने online order की थी Amazon से अंदर देखते हैं इसके मैं दिखाता हूँ आपको इसकी index कितना सारा सब कुछ है इसमें अगर आपको थोड़ा अलग knowledge चा पसंद हो या environment के बार में पसंद हो पढ़ना पढ़ना पसंद हो आपको तो आप ये तब ले सकते हैं extra knowledge के लिए अदरवैस सिर्फ अगर SSC के perspective से चाहिए तो मैं मना करूंगा इसको मत लीजिए क्योंकि इसमें आप फिर confuse हो जाओ कि इतनी मोटी है आप के पास और भी subjects हैं तो इसमें आप time waste ना करिएगा मैं आपको दिखा देता हूँ सीधे इंडेक्स पर चलते हैं ठीक है ये इंडिया एंडी वर्ल्ड यहाँ पर देख लीजिए ये पूरी इसके इंडेक्स इसमें इंडिया के बारे में जो major news team वो cover हैं और काफी सारे articles इसमें हैं और interview भी इसमें publish किया है इनोंने मैं दिखा दूँगे इसको और अंदर से इंडेक्स अभी देख लिजिए इंडिया वर्ल का दौनों का फिर current affairs यह जो पूरा current affairs का section है यह पूरा एसससी के perspective से पूरा काम का है बाकी की चीज़े जिसमें पर इसको दिख लिए ते है current affairs को दिख लिजिए इंडिया वर्ल का पूरा current affairs से deaths है आपको पता है death भी आ जाती है एक्जाम में इंडिया से कौन का मरा वर्ल में से भी पूछ लेते हैं persons in the news हाँ यह बहुत important है ट्रेक्ट नीज में कोई person होते हैं उससे लिए कुछ questions पूछ लेते हैं एसे ही वर्ल का फिर places in the news इंडिया वर्ल नोबल प्राइज बुकर प्राइज और अडिवर्स्टी तो यह तो सारा section एससे के परस्पेक्टिफ से है तो में बूलाओ ना एससे का तो मिडी जाएगा पट एक्स्ट्रा बहुत से गर्वर्वन इनिशियेटिव्स यह भी आता का पढ़ना तब आप यह ले सकते हैं इस information technology का आपको पढ़ना पसंद है science medicine में आप देख लीजिए एक बार इधर देख लीजिए information technology अगर आपको पढ़ना पसंद है अगर किसी भी इन में तब आप इसको ले सकते हो और सिर्फ यही पढ़ना है एक्जाम में आये question आप लगा दो बस उतने हां यह आपको knowledge चाहिए तो फिर आप यह मत लिजिए का पैसे वेस्ट होंगे इसे मेरा personally मुझे पढ़ना पसंद है environment की बारे में तो जी मैंसे ही मैंने book आई थी मेरे पास deliver हुई थी मैंने सबसे पहले environment का section पूरा cover किया था तो मुझे environment का पसंद है और geography and space मुझे section पसंद है इस वेसे में यह बुक ली थी यह भी मैंने पढ़ा था इस जोग्राफिन space में आप देख सकते हो moon life moon landing पता होगा आपको Apollo mission उसके ब्लैक होल ब्लैक होल का आपको याद होगा photo click की गई थी first time तो वो सब इसमें cover मार्स लेवल का है कि इसी पॉलेटी में थोड़ा थोड़ा पॉलेटी में इसे दे दिया है जो हुआ था article 370 constitution ऑफ इंडिया थोड़ा थोड़ा पता दिया है इंडियन स्टेट्स इंपोर्टेंट है इसमें सारी चीज़े कवर कर दिया इंडियन स्टेट्स की अब यह सब एक्स्ट्रा है जेंडर एंड शोशल जस्टे सते एक्स SSC के व्यू से यह सब एक्स्ट्रा स्किल डबलबमेंट हो गया education and career, art and culture, art and culture आता है पर उतरा नहीं आ इस SSC में आपको भी पता है communication अगर आपको इन में से कुछ personally पढ़ना पसंद है तो आप यह ले सकते हैं economy आप में इंडेक्स दिखा रहा हूं कि सब कुछ कवर है सब कुछ नहीं है जो कवर ना हो, हाँ general knowledge important days में box author and their nationalities but seriously बता हूँ personally तो books भी इसमें काफी सारी दिवनी है यह थोड़ा important है, international relations आपको पढ़ना पसंद है, मुझे भी पढ़ना पसंद है तो मतलब आपको अगर पढ़ना पसंद है other topics तो आप ले सकते हैं otherwise यह sports हाँ, sports मत भूल जाने है का यह बोले sports हो था ही नहीं, sports का सब कुछ cover है जो आ सकता है exam में आर्टिकल देख लिये सबसे पेले अभीजीत बनर जी का ही है सब लोग चानते ही हूंगे उनका पूरा आर्टिकल उन्हें पबलिश किया है असरे पास और दिखा दिना बूग अच्छी है, definitely आं कुछ sections दिखा दिता हूं इसे, current affairs का दिखाता हूंगे एक कर्रेंट अफेस का सेक्शन है इस तरह इसमें न्यूज दी गई है इंडिया दिखा देता हूँ करेंट अफेस यह है पूर एलेक्शन के रहने कवर किया है जो एलेक्शन हुए थे उनका तोर सा आगे से और दिखा दूए आज़ाइजमेंट यह जो अटेक हुआ थे जम्मो कस्मीर में न्यूस तो आपको सारी कवर है इसमें करिंट अफेस को सेक्शन तो बहुत ही अच्छा है इसका सब कवर हो जाता है आपका करिंट अफेस वर्ल्ड में आपको देखा देता हूँ करिंट पेस वर्ल्ड का भी पूरा reconciliation का अचिशन क्या चल रहा पुरे वर्ल्ड में, काफी अच्छा लगा था मुझे है, अब मैं आपको इन्वार्मेंट पर लेकर चलता हूं, मेरा प्रवरेक सेक्ष्ण, यह इंडिया का आपको पता ही होगा, फॉरेस्ट इडिया बढ़ गया था, इंडिया और चाहिना का पुरे, काफी बढ़ गया था इंडिया का, जो कि एक अच्छी बात है, इवेस्ट मेनेजमेंट, पढ़ने की वादा को पता चलेगा, यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम, यह बहुत दुखत समाचा, जल्दी खतम करते हों, अच्छे वीडियो लंबा हो जाएगा, प्लास प्लास्टिक प्लास्टिक एब्री वियर, सच हुए, दिमाग खराब कर दखा इसमें, यह देखिए, क्या कंडिशन होती है, यह पढ़ने, एलवाट रोस का पढ़ना में दखाएता हूँ, वीडियो लंबा हो गया, थोड़ा स्वारी, अब मैं हाटाता हूँ ही, तुमें इंडियने स्टेट्स का अफो थोड़ा दिखा देता हूँ, यह मैप, यूनियन ऑफ इंडिया, इधर स्टेट्सिम्बल्स, ऐसे ही रेंडबली में दिखा देता हूँ, यह स्टेट्स की बारे में, गववर्नर, सीयम, औरन की एरिया, डिस्ट्रेक्ट, ठीक है गाईज, स् तो अलेडी गाईज, मैं पता चुका हूँ, वो किस लिए है, आपको अगर स्टेट्स की परस्पेक्टिव से ही पढ़ रहे हो, तो नहीं लेनी है, अगर कुछ एक्स्टा नोलेज चाहिए, तो लेनी है, आपके उपर है, क्या करना है, अदरवाइस सिर्फ स्टेट्स की प बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, देखने के लिए,